यूपी का जो भी कानून व्यवस्था वो बिल्कुल बेवजह है, कुछ भी नहीं है। वो सरकार अपना मनमानी, योगी सरकार मनमानी, अपना जो मन में आता है वो करता है। जिसको जेल में कोई भी उस पर आवाज़ उठावे तो उसको जेल में डालो। अभी आप फिलहाल दो दो चार दिन पहले अभी एक वायरल देखा होगा आप लोगों ने भी कि एक राठौर करके है ये, आ, उन्होंने ये गाना गाया कि बिहार यूपी में काबा, उसके लिए उसके कोर्ट से उनके घर पे कोर्ट नोटिस चला जाता है, उसके घर पे पुलिसों के द्वारा जाकर टॉर्चर किया जाता है। तो आप खुद देख सकते हैं कि जो कि उस पर कोई टिप्पणी नहीं है, एक गीत गाया कि यूपी में काबा, इसके लेकर के तो सरकार को कुछ होना नहीं चाहिए। इसके लेकर के नोटिस भेजाओ। जो चोर लोग अडानी अंबानी इस देश से उतना पैसा लेके भाग रहा है, आप उसके ऊपर नोटिस नहीं कर रहे हो, आप उसको नहीं पकड़ पा रहे हो, नहीं कुछ कर पा रहे हो। जो
लेकिन अगर मैं बात करूं, अभी बीते दिन की बात करूं, आपने यूपी में जिस तरीके से बोला कि नोटिस जारी कर दिया जाता है, बीते दिन की बात करूं, प्रयागराज में हत्या कर दी गई है, बीच चौराहे पर हत्या हुई है उमेश पाल की, उसको लेकर क्या कहेंगे? क्योंकि बीजेपी क्या अपनी पीठ थपथपाती है या फिर बाकी में कानून व्यवस्था लचर है?
पूरा लचर है कानून व्यवस्था, पर दिन हत्या हो रही है, महिलाओं के साथ बलात्कारी की जा रही है, अपहरण किया जा रहा है। और अंग्रेज एक चला गया, दूसरा अंग्रेज ये बीजेपी की सरकार है। हम लोगों को तो ये देखने का लग रहा मिल रहा है कि कुछ व्यवस्था ठीक नहीं है। जो भी व्यवस्था होनी चाहिए आम लोगों को, किसान, मजदूर, नौजवान, महिलाएं के, ये इस पे कोई नहीं है। ये पूरा बकवास है और बकवासी ये करते हैं बीजेपी की सरकार। योगी सरकार तो और पूरा तानाशाही सरकार है।
तानाशाही सरकार है। लेकिन तमाम तरह की अगर हम बात करें तो और भी बहुत सारे ऐसे मुद्दे हुए हैं जिन पर बीजेपी ने काम किया है। बीजेपी कहती है हम योजनाएं चलाते हैं, आम जनता को उन योजनाओं का लाभ मिलता है, आप कैसे कह सकते हैं?
हम ये कह रहे हैं कागज़ पे काम हो रही है। आप देखें यूपी का भी लोग दूसरे जगह पलायन करते हैं अपना रोजगार के लिए, रोटी पानी के लिए। अगर उस तरह का अगर योजना चला कर रखें तो लोगों को तो मतलब उसका तो नाम जय जयकार होना चाहिए। आप किसी भी स्टेट में चले जाए, योगी का नाम बोलेगा तो आपको सब आदमी गाली के से ही बात करता है।
योगी जी के नाम से तो, बुलडोजर बाबा के नाम से तो बाकी की जो अगर मैं बाकी प्रदेश की सरकार की बातें करूं तो वो खुद कहते हैं कि कानून व्यवस्था में बुलडोजर की अगर मैं बात करूं तो योगी आदित्यनाथ बाबा का बुलडोजर गरज रहा है।
हाँ, तो उसी पे जो आवाज़ उठाते हैं ना बाबा पे, तो उसके घर में बुलडोजर चला दिया जाता था। यही विकास है, यही विकास पैदा की है योगी सरकार उत्तर प्रदेश में। अब उनके खिलाफ जो भी आवाज़ उठावे उसके घर में बुलडोजर चला दिया जाता है। बीजेपी के लोग, बजरंग दल के लोग, आरएसएस के लोग, अगर वो अगर <clears throat> कुछ भी करता है तो उसके घर में कुछ नहीं होता, उस पर कोई कानून कार्रवाई नहीं है। यही है कि बीजेपी छोड़ के और जो भी आदमी उसका आवाज़ उठाए अगेंस्ट पार्टी भी, तो उनको ऊपर बुलडोजर चलाया जाता है, उसको हिरासत में दी जाती है बेवजह का।
चलिए और भी कुछ लोग हैं हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। आपको क्या लगता है जिस तरीके से आपने बातें सुनी है कि बीजेपी पर तमाम तरह के कि धरातल पर चीजें नजर नहीं आती, बीजेपी खाली खोखले वादे करती है?
देखिए, बाबा है तो सब कुछ मुमकिन है। जो ये कह रहे हैं ना कि सिर्फ जो गलत जो गलत बोल रहा है या उसके ऊपर, बाबा आए हैं, कभी भी कहीं भी निकल ले कोई दिक्कत नहीं है। मैं यूपी से ही हूँ और डिस्ट्रिक्ट रायबरेली से हूँ, जहाँ पिछले पचास साल से कांग्रेस हुआ करती थी। आज मैं चौड़े से कह रहा हूँ कि बाबा है तो सब कुछ है। और सुन लीजिए क्या है, बाबा है तो सड़कें हैं, बाबा है तो घर दुकान मकान है, और बाबा है तो कानून व्यवस्था का राज है। तो बाबा है तो बाबा ही हैं, और बाबा आज हैं, कल है और हमेशा रहेंगे। चौबीस, उनतीस, चौंतीस, उनतालीस बाबा ही रहेंगे।
यानी कि बीजेपी का जो अब आगे की अगर मैं रणनीति की बात करूं तो आगे तक बीजेपी चलेगी। लेकिन बात मैं जिस तरीके से आप कानून व्यवस्था की बात कर रहे हैं, मैं बीते दिन की बात करूं, क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा अगर आज विधानसभा की बात करूं, विधानसभा में उठा है कि प्रयागराज में जिस तरीके से हत्या की गई है उमेश पाल की, क्या लगता है बीच चौराहे पर हत्या कर देना कि क्या संदेश जाएगा जनता को?
देखिए, बहुत सीधी बात है, जो मरने के लिए आया है ना वो किसी को मार सकता है, बहुत सिंपल सी बात है। जो आए थे उनको तत्काल प्रभाव से वो पकड़े गए हैं, उनके ऊपर कार्रवाई होगी और उनके ऊपर ऐसी कार्रवाई होगी उनकी सात पुश्तें याद करेंगी। आप कुछ भी पूरे यूपी में कहीं से उठा के देख लीजिए, जिसने भी कानून व्यवस्था हाथ में लेने की कोशिश की, घर दुकान मकान सब गर्त में चला गया। तो अगर कोई सोच ले कि हम इनको मारना है, आपको मारना है, तो तो, तो मार, अगर मरने के लिए तो मार ही देंगे फिर, लेकिन उसके बाद क्या उसकी परिणति क्या होगी वो आपके निगाह में आपके सामने है और यही चलता रहेगा।
लेकिन समाजवादी पार्टी का कहना है कि जितना विकास हुआ था धरातल पर उन्होंने शुरुआत की थी, बीजेपी केवल और केवल अपनी पीठ थपथपा रही है।
अगर उन्होंने शुरुआत की थी तो उसको अंतिम तक क्यों नहीं लेके जा पाए? वो सिर्फ शिलान्यास कर रहे थे।
समय नहीं था ना सर, सरकार बदल गई।
अरे समय तो बदलेगी ना, यानी कि उसमें कहीं ना कहीं चोरी थी, वो सिर्फ शिलान्यास चोरी थी, सिर्फ शिलान्यास हो रहे थे। आज शिलान्यास हो रहा है, उसी टाइम ड्यूरेशन के अंदर वो उद्घाटन हो रहे हैं, इसलिए बाबा दोबारा से आए हैं। आप पूरा देख लीजिए, अभी जेवर रेडी हो रहा है, पूरा जितने भी हाईवेज देख लीजिए, सामने दिख रहा है कि हाईवे स्टार्ट हो रहा है, वहीं पे उसी टाइम ड्यूरेशन के अंदर उसका उद्घाटन हो रहा है। मैं आपको बताता हूँ छोटा सा उदाहरण, कानपुर लालगंज जहाँ का मैं हूँ, एक हाईवे बन रहा है, पिछले एक साल के अंदर हाईवे तैयार हो गया है, उद्घाटन भी खड़ा है वो, और अभी मार्च से पहले उद्घाटन हो जाएगा उसका, देख लीजिएगा। ये फर्क है, उद्घाटन नहीं है, वहाँ पे सिर्फ पत्ती काटनी नहीं है, पर्ची लगाना नहीं है, यहाँ काम करके दे रहा है बाबा, इसलिए हम बाबा के साथ हैं।
लेकिन अगर बाद में समाजवादी पार्टी की करूं या विपक्ष की बात करूं, विपक्ष का कहना है कि लोकतंत्र की हत्या ये हिटलर राज है, बीजेपी का जो राज है वो हिटलर राज है।
बहुत बड़ी बात बोलने वाला ध्यान सुनिएगा, लोकतंत्र की हत्या उस दिन हो गई थी समाजवादी पार्टी में, जिस दिन पिताजी यहाँ खड़े हुए थे, उनके उनको मैं नमन करता हूँ, आज नहीं है वो, यहाँ खड़े हो गए तो उनका माइक छीन लिया गया था और मैं ही अध्यक्ष हूँ। लोकतंत्र की हत्या वहाँ हुई थी, उस दिन बाप की हत्या हुई थी मौलिक आधार पे।
तो वो लोग जो बोल रहे हैं ना कि लोकतंत्र की हत्या हो रही बीजेपी गवर्नमेंट ने, एकदम सरासर झूठ है। इसलिए हत्यारे लोकतंत्र की हत्या करने में उनसे बड़ा आदमी कोई है नहीं। जो अपने बाप को हटा के खुद चौड़े मोटे खड़े हो सकता है, उस वो क्या लोकतंत्र की बात कर रहा है, वो क्या लोकतंत्र की बात कर रहा है। हकीकत यह है कि आज सबका साथ, सबका विकास, सबका सम्मान हो रहा है। दिक्कत उनका है, उनको कुछ मिल नहीं रहा है।
लेकिन विपक्ष की मैं बात करूं, महिलाओं को लेकर भी बोला जाता है कि महिलाओं पर आज के समय में सबसे ज्यादा क्राइम होते हैं। बात करती है बीजेपी महिला सशक्तिकरण की।
यही तो दिक्कत है। आप किसी यहाँ जो महिला है, किसी यूपी की महिला से, किसी महिला से आप जाके पूछिए, आप स्वयं कहाँ से हैं, कहाँ से हैं यूपी से?
मैं भी यूपी से हूँ, मैं मुरादाबाद से।
मुरादाबाद से। आप महसूस कर रहे हैं आप परिवर्तन?
मैं तो महसूस कर रही हूँ, मेरा काम है जनता की आवाज उठाना।
जस्ट हाँ, तो मैं मैं आपके साथ ही बोल रहा हूँ। अगर एक पत्रकार ये महसूस कर रही है कि नहीं मैं सुरक्षित हूँ, तो बहुत सारी महिलाएं सुरक्षित हैं। और आपकी भी ड्यूटी इक्वली है कि उन महिलाओं के अंदर एक जज्बा पैदा करें, नहीं आप सुरक्षित हो, आपके पीछे सरकार प्रशासन खड़ा हुआ है।
लेकिन आप किस तरीके से कह सकते हैं, बात करें अगर बलात्कार की तो तमाम तरह के जो बलात्कार हैं वो बच्चियों के साथ में बीजेपी की सरकार में भी हो रहे हैं, आप कैसे कह सकते हैं?
देखिए ये चीज़ें बलात्कार ये सिर्फ ये ये सिर्फ दिमागी तौर पर है, लेकिन सबसे बड़ी बात अगर हुआ है तो उसके बाद उनके साथ कानून व्यवस्था ने काम क्या किया है। वो कह रहे हैं बच्चे गलती कर सकते हैं, याद करो उनके नारे कि बच्चों से गलती हो सकती है, याद करो उनको। अरे बच्चों से गलती हो सकती है तो बच्चों की फिर उनकी सजा होगी, कोड़े चलेंगे पीछे, दोबारा हिम्मत नहीं जुटा पाएंगे कि हम निगाह उठा के देख पाएँ। तो वो लोग जो अगर बोल रहे हैं कि नहीं जो है महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, कुछ कर नहीं पा रहे हैं, तो गलत मत कहें, मत कहें, अपने शब्दों को वापस ले लें, क्योंकि उनके राज में क्या होता था, उनके नेता क्या बोलते थे, आप रिमेंबर कर लीजिए।